हरे कृष्णा। Hello friends, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Nursing Adhikari पे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए कुछ ऐसी चीज़ें लेके आया हूँ जो जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है अगर आप NORCET और ऐसी ही किसी सेंट्रल गवर्नमेंट exam के अंदर अपीयर होने जा रहे हैं। NORCET को देने से पहले आपके पास क्या चीज़ें होनी चाहिए और किन चीज़ों के बारे में आपको फोकस करना चाहिए, वो वो बातें आज मैं आपको इस video में बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं जिस चीज़ की बात करूंगा वो बात करूंगा मोटिवेशन की। फ्रेंड्स, बहुत लोग हैं जो अपना मोटिवेशन इस चीज़ के लिए और इस एग्ज़ाम के लिए बनाए रखने में समर्थ नहीं हैं और नहीं बना पा रहे हैं। तो सबसे पहले देखिए, मोटिवेशन बनाए रखने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, किसी स्पीकर को नहीं सुनना है, किसी बुक को नहीं पढ़ना है, सिर्फ आपको एक क्वेश्चन का जवाब आना चाहिए, क्यों आपको NORCET पास करनी है। जिस दिन आपको इस क्यों का जवाब मिल जाता है, किसी भी काम के लिए अगर आपको करने के लिए क्यों का जवाब ढूंढना पड़ेगा सबसे पहले, जिस दिन इस क्यों का जवाब मिल जाता है आपको किसी मोटिवेशनल स्पीकर और किसी मोटिवेशनल बुक को पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो क्यों है उसका जवाब ढूंढना है। इस क्यों के जवाब बहुत हो सकते हैं फ्रेंड्स, आपकी अपनी परिस्थितियों के हिसाब से, आपकी फैमिली में अगर मान लीजिए अभी तक कोई सर्विस में नहीं आया है और आप पहले व्यक्ति हैं सर्विस में आने के लिए, तो इसीलिए आपको NORCET पास करनी है, ये आपका पहला जवाब हो सकता है। दूसरा आप ये हो सकता है कि आप एक अच्छी ज़िंदगी जीने के लिए, अभी तक आपके माँ बाप ने, आपके जो पेरेंट्स हैं उन्होंने एक अच्छी ज़िंदगी और अच्छी जगहें अभी तक एक्सप्लोर नहीं की है, उनको एक अच्छी ज़िंदगी और अच्छी जगहें एक्सप्लोर करवाने के लिए आप क्या करेंगे, NORCET पास करेंगे। और अभी तक आपकी फैमिली में कोई जॉब में नहीं आया था, एक अच्छी स्केल और एक अच्छी पे स्केल पे काम नहीं करने वाला व्यक्ति है, तो आप NORCET पास करके भी अपना एक बेंचमार्क सेट कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे आंसर्स हो सकते हैं इस एक क्यों के, वो आप अपने बैकग्राउंड और परिस्थितियों के आधार पे चुन सकते हैं, सोच सकते हैं और समझ सकते हैं और इस क्यों का जवाब निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, अपना मोटिवेशन बनाए रखने के लिए आपको एक ही चीज़ का जवाब होना चाहिए, क्यों। जिस दिन इस क्यों का जवाब मिल जाएगा, आपका मोटिवेशन इस दुनिया की कोई भी ताकत कम नहीं कर पाएगी।
सेकंड चीज
जिस पे मैं बात करूंगा वो है कॉन्सेप्ट। देखिए फ्रेंड्स, कॉन्सेप्ट पे फोकस करके स्टडी करना बहुत ज़रूरी है। कॉन्सेप्ट क्यों ज़रूरी है? कॉन्सेप्ट पे जिस दिन आप फोकस करके स्टडी करते हो उस दिन आपसे भले ही प्रैक्टिकल फील्ड से क्वेश्चन पूछ लिए जाए या फिर थ्योरी से, या फिर पूछ लिए ओटी से या फिर आईसीयू से, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि आपके कॉन्सेप्ट बहुत ही स्ट्रांग है। जिस दिन आप कॉन्सेप्ट बिल्ड करके स्टडी पे फोकस करोगे उस दिन के बाद आपको इन सब चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। इसलिए आप जिस दिन कॉन्सेप्ट बनाते हो उस दिन आपका नॉलेज और स्किल दोनों बढ़ जाते हैं। और इस एग्ज़ाम के लिए क्या होता है कि आपको नॉलेज, स्किल, इन्हीं के ऊपर बेस्ड आपका क्या किया जाता है, जजमेंट किया जाता है इस एग्ज़ाम के माध्यम से। थर्ड जो चीज़ है वो है पेशेंस। देखिए फ्रेंड्स, तीन घंटे का एग्ज़ाम और 200 क्वेश्चन, 200 क्वेश्चन बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं।
इतने सारे क्वेश्चंस को करते समय पे हम देखते हैं कि शुरुआती क्वेश्चंस में तो हम एक बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस के साथ क्या कर रहे हैं, उनको सॉल्व कर रहे हैं, पर धीरे धीरे जैसे जैसे क्वेश्चन हम वन टू फिफ्टी आए, हमारी मेंटल एग्जर्शन थोड़ी बढ़ी, फिर फिफ्टी से हंड्रेड की तरफ पहुंचे, मेंटल एग्जर्शन बहुत ज़्यादा हो चुकी है, अब परफॉर्मेंस गिरने लग गई है। वन हंड्रेड वन से लेके वन फिफ्टी तक पहुंच रहे हैं, हमारी एग्जर्शन और बढ़ गई और फैटिगनेस भी बढ़ गई है, मेंटल फैटिगनेस, और परफॉर्मेंस का लेवल और भी ज़्यादा गिर गया। तो इस तरह से हम देखते हैं कि 200 क्वेश्चंस तक पहुंचते पहुंचते हमारी परफॉर्मेंस का लेवल इतना गिर चुका होता है, इतनी मेंटल एग्जर्शन हो जाती है, इतनी मेंटल फैटिगनेस हो जाती है कि हम क्या सोचते हैं कि बस अब यहाँ से निकल के बाहर जाके सांस ले, और आखिर में तो ये सोचने लग जाते हैं कि अब भले ही सिलेक्शन हो या ना हो, इस एग्ज़ाम से और इन तीन घंटों से पीछा छूट जाए। तो फ्रेंड्स, हमारे को उन तीन घंटे में जो मेन जो चीज़ बनाए रखनी होती है वो है पेशेंस, और ये पेशेंस बनाए रखने के लिए ये मेंटल एग्जर्शन कम रहे, ये मेंटल फैटिगनेस ना आए, इसके लिए हमें क्या करना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मेंटल हमारे को पीस चाहिए होती है उस एग्ज़ाम के डे के लिए। तो सबसे पहली चीज़ उन तीन घंटों के एग्जर्शन से बचने के लिए शरीर को ऐसा कोई भी मेंटल एग्जर्शन उन एक के दो दिनों में हमारे को ऐसा कोई भी टास्क नहीं करना है जिसमें मेंटल एग्जर्शन या मेंटल फैटिगनेस बढ़े, क्योंकि इससे सीधा सीधा हमारी परफॉर्मेंस में फ़र्क पड़ता है। तो कोशिश ये करें कि हम किसी भी टास्क को लंबे समय तक ना करें उन दो दिनों में, चाहे वो स्टडी हो या फिर कोई और काम, ठीक है, वो भले खेलना ही क्यों ना हो, क्योंकि अगर आप कंटिन्यूस खेले भी जा रहे हैं दो से तीन घंटे से ज़्यादा तो आपको फिजिकल फैटिगनेस आएगी, और जब फिजिकल फैटिगनेस आएगी तो उसका सीधा कॉन्टेक्ट होता है मेंटल फैटिगनेस से। तो इस तरह से आपको किसी भी ऐसे काम में इन्वॉल्व नहीं होना है जो आपको कंटिन्यूसली फैटिगनेस दे, चाहे वो फिजिकल हो या फिर मेंटल फैटिगनेस। तो इस तरह से आपको अपनी परफॉर्मेंस को बनाए रखने के लिए इस चीज़ पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, और इस परफॉर्मेंस से ही आप अपना उन तीन घंटे में पेशेंस बनाए रख पाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपको तीसरी चीज़ पे ध्यान देना है, वो है पेशेंस। नेक्स्ट जो चीज़ जिस पे हमारे को फोकस करना है वो है एमसीक्यू पैटर्न गाइड्स को फॉलो करना। देखिए फ्रेंड्स, एमसीक्यू पैटर्न वाली गाइड्स को क्यों फॉलो करना है? Now these days in any kind of exam related to nursing competition there is no straight questions at all, ठीक है। आजकल किसी प्रकार के कोई स्ट्रेट क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में नहीं पूछे जा रहे हैं, इसलिए आपको क्या ध्यान रखना है, एमसीक्यू के पैटर्न के जो क्वेश्चंस हैं उनको फोकस करना है और उन्हीं गाइड्स को फॉलो करना है। नेक्स्ट बात करते हैं हम syllabus की। देखिए फ्रेंड्स, syllabus है अथा, बहुत ज़्यादा syllabus है, इसलिए आपको अपनी लिमिटेशंस में रह के इस syllabus को कंप्लीट करना है। अदरवाइज आप अगर मान लीजिए किसी चीज़ के पीछे पड़ जाते हैं, अगर आपने ईसीजी पढ़ना शुरू कर दी तो ईसीजी इतना भी पढ़ सकते हो कि जो एक कार्डियोलॉजी वाला डॉक्टर भी पढ़ रहा है। तो इस तरह से आपको अपनी लिमिटेशंस तय करनी है कि किसी पॉइंट को कहाँ तक पढ़ना है और इसके लिए आपको क्या ध्यान रखना है। जो मोस्ट रिपीटेटिव जो एग्जाम्स के क्वेश्चंस हैं उनको देखिए, उनको समझिए कि उनके अंदर इस रिलेटेड टॉपिक से कितनी लिमिट तक क्वेश्चंस आए हैं, उस लिमिट से बाहर जाने की कोशिश ना करें। अदरवाइज आप क्या करेंगे, अपना समय भी खराब करेंगे और बहुत ही कम समय में आप इतने सारे टॉपिक्स भी कवर नहीं कर पाएंगे। इसलिए अपनी लिमिटेशंस के हिसाब से syllabus को कंप्लीट करने की कोशिश करें। ऐसा भी नहीं है कि syllabus को पूरा ही ना करें, syllabus भी पूरा करना ज़रूरी है, पर अपनी लिमिटेशंस के हिसाब से अपनी लिमिटेशंस तय करें। किसको देख के? रिपीटेटिव क्वेश्चंस को, लास्ट ईयर्स के क्वेश्चंस को देख करके। नेक्स्ट बात करते हैं हम इमेज बेस्ड और वीडियो बेस्ड क्वेश्चंस की। देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए आपको क्या करना है, 500 या 600 जितने में इमेज बेस्ड और वीडियो बेस्ड क्वेश्चंस हैं उनको छांट लीजिए, अलग कर लीजिए, उनसे रिलेटेड मटेरियल को भी क्या कर लीजिए, आप अलग कर लीजिए। अब इस मटेरियल को क्या करना है, एक बार सुबह एक घंटा देना है, एक घंटा शाम को देना है। तो इस तरह से आप क्या करते हैं, रेगुलर एक घंटा सुबह एक घंटा शाम को, इस तरह अगर आप 15 से 20 दिन तक लगातार एग्जाम से पहले आप इनको रिवाइज करते हैं तो ऐसी कोई दुनिया की ताकत नहीं है जो आपको इन चीज़ों को भुला दे। और साथ ही साथ इन चीज़ों के बारे में आपको किस तरह से ध्यान रखना है। देखिए, अगर मान लीजिए आप पेप स्मीयर टेस्ट पढ़ रहे हैं तो पेप स्मीयर टेस्ट से रिलेटेड जो स्पेचुला होता है, जो भी इक्विपमेंट्स होते हैं, इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, उनके बारे में आप पढ़िए। इसी तरह से बहुत सारी ऐसी प्रोसीजर्स हैं जिनके बारे में आप रेगुलरली पढ़ते हैं, परंतु आप इनसे रिलेटेड जो इमेज बेस्ड क्वेश्चन है आप उनको नहीं जानते, नहीं पढ़ते। इसी कारण एग्जाम में उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आ जाता है और आप उनको पहचानने में क्या हो जाते हैं, इनकम्पिटेंट हो जाते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में आप जो भी प्रोसीजर पढ़ रहे हैं उनसे रिलेटेड इक्विपमेंट्स और इंस्ट्रूमेंट्स को ज़रूर एक बार नेट पर देख लें, समझ लें और पढ़ लें। और इसके लिए चैनल पे भी देखिए जो इक्विपमेंट्स है practical knowledge से रिलेटेड उसके बहुत सारे वीडियोस डाले हुए हैं, आप उनको एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। और इससे रिलेटेड कोई और भी स्टडी मटेरियल आपको मिलता है तो आप उसको ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि इमेज बेस्ड क्वेश्चंस और वीडियो बेस्ड क्वेश्चंस क्यों आजकल इतने हैं, ये ट्रेंड में इसलिए आए हैं क्योंकि आजकल जो इंटरव्यू और क्लिनिकल जो सिनेरियो होता था वो सब बंद कर दिया गया है। स्किल टेस्ट, इंटरव्यू, ये सब चीज़ें बंद करने के बाद अगर मान लीजिए कोई इंस्टीट्यूट ऐसे नर्सिंग ऑफिसर्स को रिक्रूट कर रहा है जिनको प्रैक्टिकल फील्ड में काम करना ही नहीं आता, तो ऐसी सिचुएशन में उन लोगों के लिए उनसे डील करना क्या हो जाता है, एक बड़ी दुविधा हो जाती है। इसलिए वो ये चाहते हैं कि ऐसे रिक्रूट किए जाए नर्सिंग ऑफिसर्स जिनको प्रैक्टिकल फील्ड में काम करना आए। इसके अलावा मैं नेक्स्ट बात करूंगा मोस्ट रिपीटेटिव और जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स हैं उनकी। देखिए, जो रिपीटेटिव जो क्वेश्चंस आए जा रहे हैं बहुत सारी एग्जाम्स के अंदर, उनको आपको क्या करना है, स्टडी करना है। इसके अलावा जो क्वेश्चंस प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं उनके ऊपर फोकस करना है, उनको क्यों पढ़ना है। देखिए, इससे दो चीज़ें निकल के आती है। मोस्ट रिपीटेटिव क्वेश्चन है, अगर मान लीजिए रिपीट हो जाते हैं तो आपके सीधे सीधे आपके क्या होते हैं, एक दो एक दो, हर एक चैप्टर में से क्या हो जाते हैं, नंबर बन जाते हैं, ये नंबर पक्के हो जाते हैं। सेकेंड, प्रीवियसली आस्क्ड क्वेश्चंस को पढ़ने से क्या फ़ायदा होएगा, इनको पढ़ने से क्या होएगा, देखिए आपको क्वेश्चंस का पैटर्न मालूम चलेगा कि किस तरह से क्वेश्चन आते हैं। अगर मान लीजिए आप एबीजी पढ़ रहे हैं तो एबीजी से आप किस तरह से क्वेश्चन आएगा आपको ये पता हो जाएगा। तो इस तरह से आपको क्या होएगा, दो चीज़ें निकल के आती है। सबसे पहले तो सीधे सीधे आपके नंबर पक जाएंगे। सेकंड, आपको उनसे रिलेटेड जो पैटर्न है क्वेश्चंस का वो पता चल जाएगा। इसलिए मोस्ट रिपीटेटिव क्वेश्चंस और प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स को आपको क्या करना है, सोल्व करना है। नेक्स्ट, जब भी आप एमसीक्यू पैटर्न्स को फॉलो कर रहे हैं गाइड्स को, और जिस भी गाइड को या बुक को पढ़ रहे हैं, आप खुद के नोट्स तैयार करिए। देखिए फ्रेंड्स, खुद के नोट्स तैयार करने से क्या होता है, आपने जो नोट्स तैयार किए हैं इसका मतलब ये है कि आपको इन चीज़ों में क्या है, डिफ़िकल्टी है, या फिर इन प्रोसेसेस को समझने में कोई डिफ़िकल्टी, इसलिए आपने उनको आउटलाइन बना के लिखा है। अगर मान लीजिए किसी और के नोट्स फॉलो कर रहे हैं तो उसको जो चीज़ नहीं आती थी वो उनको, उन चीज़ों को क्या करेगा, नोट्स में इंक्लूड करता है। साथ ही साथ उसको जो चीज़ें प्रोसेसेस जो नहीं समझ में आ रही थी उनकी आउटलाइन बनाएगा, जबकि हो सकता है वो चीज़ें आपको आए, इसलिए वो नोट्स आपके लिए कोई काम के नहीं है, इसलिए आपको खुद के नोट्स तैयार करने हैं। ठीक है, इस चीज़ पे भी आपको फोकस करना है। लास्ट एक और चीज़ मैं अगर आपको बताऊं वो है एग्ज़ाम के अंदर उन तीन घंटे में क्वेश्चन अटेम्प्ट की। देखिए फ्रेंड्स, आपको मैक्सिमम क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। क्या करना है, अटेम्प्ट मैक्सिमम क्वेश्चन, ये पॉलिसी फॉलो करनी है, A M Q. Attempt maximum question की पॉलिसी क्यों फॉलो करनी है, देखिए फ्रेंड्स मैं बताता हूँ। अगर मान लीजिए 200 क्वेश्चन है, उसके अंदर आपने 10 क्वेश्चंस क्या किए हैं, अपने मन से किए हैं, तो इससे क्या होता है, देखिए आपको 10 में से 2 क्वेश्चन तो आप किसी भी एग्जाम का कोई भी ऐसा टॉपिक हो जो ना भी पढ़ा हो, अगर आपने उसको अटेम्प्ट किया है तो 2 क्वेश्चन आप क्या कर देते हैं, सॉल्व कर देते हैं 10 के अंदर तुक्का मार के भी। तो ऐसी सिचुएशन में आपके वो जो 8 क्वेश्चन गलत हैं वो 2 क्वेश्चन सही हैं, उससे आपका क्या होता है, निगेटिव मार्किंग बैलेंस हो जाता है। तो ऐसी सिचुएशन में याद रखिए ए एम क्यू पॉलिसी आपको फॉलो करनी ही करनी है। जिसने क्वेश्चन ही अगर मान लीजिए 200 पे क्वेश्चन में से क्वेश्चन ही 100 किए हैं तो उसका सिलेक्शन कहाँ हो जाएगा, 150 किए हैं तो उसके अंदर 30 गलत हो जाएंगे, साथ ही साथ उन 30 को क्या करेंगे, नेगेटिव मार्किंग को बैलेंस करने के लिए 10 टू ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स वैसे कम हो जाएंगे, वापस वही गणित 100 पे आ जाती है। तो इस तरह से देखिए जिसने 150, 160 किए हैं उनके सिलेक्शन बहुत ही पीछे की तरफ होते हैं, उनकी रैंक्स भी बहुत पीछे आती है। इसलिए आपको क्या ध्यान रखना है, ए एम क्यू पॉलिसी फॉलो करनी है, अटेम्प्ट मैक्सिमम क्वेश्चंस पॉलिसी, ठीक है, याद रखिएगा। सेकंड, क्वेश्चंस को अटेम्प्ट में अटेम्प्ट करते हुए ये ध्यान जरूर रखना है कि जो टॉपिक्स आपने पढ़ रखे हैं उनके क्वेश्चंस तो 50% की प्रोबेबिलिटी पे आने के बाद अटेम्प्ट करने ही करने हैं। अगर मान लीजिए 4 में से आपको पता है 2 नहीं है, तो जो 2 हैं सही उनको आपके अंदर रिस्क लेनी ही लेनी है, उनको सही करने की कोशिश करनी ही करनी है, नहीं भी हो तो उनको अटेम्प्ट करना ही है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखनी है। सेकंड, रिव्यू में क्वेश्चंस को नहीं डालना है। जितना ज़्यादा रिव्यू में क्वेश्चंस को डालते जाओगे वो रिव्यूज इकट्ठे होते जाएंगे और आप उनको क्या करोगे, आप आखिर में जब तक पहुंचोगे मैथ और रीजनिंग के सेक्शन में, तो वहाँ पे क्या होता है, मैथ रीजनिंग के सेक्शन में वो टाइम कंज्यूमिंग सेक्शन होता है, वहाँ पे आप क्या देखते हैं कि बहुत ज़्यादा टाइम लगा देते हो, 2 को 2 से गुना करने में, 4 के 4 से गुना करने में, ऐसी सिचुएशंस में।
तो आप क्या देखते हैं कि रिव्यूज़ को पीछे की तरफ आके उनको सॉल्व करने का टाइम ही नहीं मिलता। इसलिए जितना हो सके कोशिश करिए रिव्यू में क्वेश्चंस को कम डाले या फिर डाले ही नहीं, या तो उसे कर दीजिए या नहीं करना है, ठीक है। इस तरह से आपको क्या करना है, देखिए जो फ्रेंड्स जिन टॉपिक्स और जिन चीज़ों को आपने कभी ज़िंदगी में देखा ही नहीं है, पढ़ा ही नहीं है, तो आप उनको सीधे सीधे उन चीज़ों को छोड़ दीजिए, ठीक है। इसके अलावा जहाँ पे 50% प्रोबेबिलिटी है सही होने की, उनको अटेम्प्ट करना ही करना है। फिर बाद में आप क्या करिए, रिव्यूज़ को अपनाइए, रिव्यू फिर बनाने हैं। रिव्यू में भी आप नियम बना लीजिएगा कि 100 क्वेश्चन अगर मैं फॉलो कर रहा हूँ, उनको सॉल्व कर रहा हूँ, तो ऐसे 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 सेक्शन के अंदर वन टू हंड्रेड के बीच में मुझे टेन टू फिफ्टीन अगर मैंने रिव्यू में डाले हैं दैट्स एनफ। अगर इससे ज़्यादा डाल रहा हूँ कि हाँ भाई मैंने दस क्वेश्चंस के अंदर से पाँच सौ रिव्यू में डाल दिए, इस तरह दो सौ क्वेश्चन के अंदर आप सौ रिव्यू में डाल दोगे, सौ रिव्यू डाल दोगे तो उनको करोगे कब? तो इस तरह से आपका बहुत सारा टाइम खराब हो जाता है। तो जितना हो सके कोशिश करें कि रिव्यू में कम क्वेश्चंस को आप डालें। तो फ्रेंड्स इन सब चीज़ों पे ध्यान देके आप क्या कर सकते हैं, अपनी सफलता की सीढ़ियों पे चढ़ सकते हैं, चाहे वो मोटिवेशन की बात हो, वो चाहे पेशेंस की बात हो, या फिर syllabus की हो, या फिर आपकी A M Q policy attempt the maximum questions, या फिर उनको रिव्यू में डालने की बात, या फिर उनको नोट्स को, या फिर जो एमसीक्यू पैटर्न है फॉलो करने की, उन चीज़ों को, इन सब चीज़ों को जान के आप क्या कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये सारी चीज़ें है बहुत छोटी, परंतु आपको सफलता की सीढ़ियों पे पहुंचा सकती है, इसलिए इन चीज़ों पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स तक इसको शेयर करिएगा। आप हमारे वेरियस social media handles हैं, आप हमें वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं। साथ ही साथ आप Telegram चैनल भी ज्वाइन करिए, जहाँ पे मैं बहुत सारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन, वैकेंसीज की इन्फॉर्मेशन, शॉर्ट्स, नोट्स, पीडीएफ ये सभी प्रोवाइड करता हूँ। तो आप बने रहिए चैनल पे। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।